अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ ऐसा Ramzan special drink share करने जा रही हूँ जिससे ना आपको प्यास लगेगी, आपकी body ठंडा रहेगी और जो यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होता है Ramzan के दौरान वो भी नहीं होगा। तो अगर आपको इसके बेनिफिट्स देखने हैं आप गूगल से चेक कर सकते हो। इस गोंद कतीरा को सहरी के टाइम पिया जाता है। आप चाहो तो इफ्तारी के टाइम भी पी सकते हो, बट हम इसे सहरी के टाइम पीते हैं ताकि हम दिन भर फ्रेश रहे और हमें प्यास ना लगे। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग इसे प्रॉपर तरीके से बनाना नहीं जानते हैं और उनको ये स्टिकी लगता है और पीना पसंद नहीं करते हैं। मैं आपको वो तरीका दिखाऊंगी कि आपको ये खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा। तो हम यहाँ पे छलनी लेंगे जिसमें हम गोंद कतीरा डालेंगे। हम इसे वॉश करेंगे क्योंकि इसमें डस्ट वगैरह लगी होती है, वो साफ़ हो जाती है। तो हमने गोंद कतीरा को अच्छे से साफ़ कर लिया है, वॉश कर लिया है। अब हम एक गिलास लेंगे जिसमें हम ये गोंद कतीरा ट्रांसफ़र करेंगे और इसी गिलास में हम पानी भी डालेंगे और आधे घंटे तक हम इस गोंद कतीरा को पानी में रखेंगे ताकि अच्छे से सोख हो जाए और फूल जाए। ये खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है और इंसान दिन भर फ्रेश फील करता है, प्यास भी नहीं लगती है। Ramzan के महीने में क्या चाहिए इंसान को? इंसान को ज़्यादातर प्यास ही लगती है, बट ये पीने के बाद इंसान को प्यास बिल्कुल भी नहीं लगती है, क्योंकि हमारा जो पूरा ख़ानदान है वो ये यूज़ करता है Ramzan के महीने में। तो देखिए आधे घंटे में ये अच्छे से फूल गया है और गोंद कतीरा बन के तैयार हो गया है। ये सेम बर्फ़ जैसा दिखता है। जैसे हम नॉर्मली पानी का गिलास पीते हैं, हम वैसे ही पानी का गिलास लेंगे और उसमें गोंद कतीरा मिलाएंगे। दो चम्मच हम मिला रहे हैं और हम इससे पी सकते हैं सहरी के टाइम, इफ्तारी के टाइम। सहरी के टाइम पियेंगे तो दिन भर फ्रेश रहेंगे और हमें प्यास भी नहीं लगेगी। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस Ramzan में। तो मिलता है नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।